नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों पर्यावरण अध्ययन के 135 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। इसमें मैंने दोस्तों पांच अध्याय इंक्लूड किए हैं: परिवार और मित्र, संबंध, कार्य और खेल, पशु और पौधे से संबंधित 135 अति महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप जो मैंने पर्यावरण अध्ययन में चैप्टर वाइज वीडियो डाले हैं उनको देखिए, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि मैंने उसमें आपको हर प्रश्न को अच्छे से एक्सप्लेन किया है। यदि आप उन वीडियो को देख लेंगे दोस्तों तो जो आज का वीडियो 135 प्रश्न का है उसमें आप एक भी प्रश्न आप गलत नहीं करेंगे। तो पहले उन प्रश्नों को देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा। और इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों जो 135 प्रश्न है उसका मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कितने नंबर आए और आज का वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है,
माता के पास सत्ता वाला परिवार या फिर जिस परिवार की माता प्रधान होती है उसे क्या कहते हैं? मातृसत्तात्मक, पितृसत्तात्मक, पितृवंशी या फिर पितृस्थानीय। तो इसका सही आंसर है माता के पास सत्ता वाला परिवार मातृसत्तात्मक कहलाता है। दोस्तों मातृसत्तात्मक परिवार होता है उसमें माता परिवार की प्रधान होती है और उसके नियंत्रण में शेष सदस्य रहते हैं। इस प्रकार के परिवार में पिता की अपेक्षा माता का अधिक महत्व होता है। अगला प्रश्न है, वह परिवार कौन सा है जिसमें पति पत्नी अपने अविवाहित बच्चों के साथ रहते हैं? चार ऑप्शन है, एकांकी है, संयुक्त है, विस्तृत है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है वह परिवार एकांकी परिवार है जिसमें पति पत्नी अपने अविवाहित बच्चों के साथ रहते हैं। अगला प्रश्न है, रीड के अनुसार कौन सा परिवार का मुख्य कार्य नहीं? दोस्तों चार ऑप्शन है, उसमें से बताना है कौन सा एक ऐसा कार्य है जो परिवार का मुख्य कार्य नहीं है। तो इसका सही आंसर है सामाजिक सुरक्षा, ये परिवार का मुख्य कार्य नहीं है रीड के अनुसार। अगला प्रश्न है, आगबर्न एवं नीमकाफ के अनुसार कौन सा परिवार का मुख्य कार्य नहीं है? चार ऑप्शन दोस्तों, उसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो क्रीड़ा प्रशिक्षण है वो परिवार का मुख्य कार्य नहीं है आगबर्न एवं नीमकाफ के अनुसार। अगला प्रश्न है, किंग्सले डेविस ने किस पारिवारिक कार्य पर बल नहीं दिया है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है तो कौन सा कार्य है जिस पर किंग्सले डेविस ने बल नहीं दिया है। तो इसका सही आंसर है दोस्तों धर्म का पालन, इस पर दोस्तों किंग्सले डेविस ने बल नहीं दिया है पारिवारिक कार्य पर। तो अगला प्रश्न है, परिवार की उत्पत्ति की उद्विकासी सिद्धांत का समर्थक है कौन है? चार ऑप्शन है, टाइलर है, फ्रेजर है, स्पेंसर है या फिर मार्गन है। तो इसका सही आंसर है परिवार की उत्पत्ति की उद्विकासी सिद्धांत का समर्थक फ्रेजर है। अगला प्रश्न है, उत्तराधिकार का वह नियम जिसमें सदस्य जन्म से ही पारिवारिक संपत्ति का अधिकार बन जाता है होता है, वो क्या होता है? दायभाग होता है, मिताक्षरा होता है, सपिंड होता है या फिर सगोत्र होता है। तो इसका सही आंसर है वहाँ मिताक्षरा होता है। अगला प्रश्न है, मिताक्षरा नियम के प्रवर्तक है। चार ऑप्शन दोस्तों, इसमें से बताना है कौन है, तो इसका सही आंसर है मिताक्षरा नियम के प्रवर्तक विज्ञानेश्वर है। अगला प्रश्न है, परिवार की उत्पत्ति के एक विवाही सिद्धांत के प्रतिपादक है। एक विवाही सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? चार ऑप्शन है दोस्तों, उसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है एक विवाह सिद्धांत के प्रतिपादक स्पेंसर है। अगला प्रश्न है, विद्यालय को बचपन का घर किसने कहा है? ये बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों, दसवां, तो इसका सही आंसर है विद्यालय को बचपन का घर मांटेसरी ने कहा है। अगला प्रश्न है, परिवार शिक्षा का सर्वोत्तम स्थान और बालक का प्रथम विद्यालय ये यहाँ किसने कहा है? तो यहाँ किसने कहा है? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है यहाँ पेस्टालाजी ने कहा है। अगला प्रश्न है, परंपरागत हिंदू परिवार का स्वरूप किस प्रकार का था? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका जो सही आंसर होगा परंपरागत हिंदू परिवार का जो स्वरूप होता था दोस्तों वो संयुक्त परिवार होता था। अगला प्रश्न है, हिस्टोरी ऑफ ह्यूमन मैरिज नामक पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना इस पुस्तक के लेखक कौन है, तो इसका सही आंसर है इस पुस्तक के लेखक वेस्टर्न मार्क है। अगला प्रश्न है, परिवार शब्द अंग्रेजी शब्द फैमिली का हिंदी रूपांतर है। फैमिली शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है किस शब्द से हुई है, तो इसका सही आंसर है इसकी उत्पत्ति फैमिली शब्द से हुई है, तो इसका सही आंसर है वो है पहला। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दोस्तों चार ऑप्शन है, उसमें से एक कथन सही है, उसको अपने को पहचानना कौन सा है, तो उसका सही आंसर है परिवार एक समिति है, जो दूसरा ऑप्शन है वो सत्य है। अगला प्रश्न है, जिस परिवार में व्यक्ति जन्म लेता है उसे क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों। शास्त्रीय परिवार कहते हैं, जन्म का परिवार कहते हैं, जनता का परिवार कहते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है जिस परिवार में व्यक्ति जन्म लेता है उसे जन्म का परिवार कहते हैं। अगला प्रश्न है, परिवार की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत के समर्थक है कौन है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, तो इसका सही आंसर बताइएगा, इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर होगा परिवार की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत के समर्थक वेस्टरमार्क और लुइस मार्गन है। अगला प्रश्न है, एक पत्नी के एक से अधिक पति वाला परिवार क्या कहलाता है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना क्या कहलाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा एक पत्नी के एक से अधिक पति वाला परिवार को बहुपत्नी परिवार कहते हैं। दोस्तों इस प्रथा का प्रचलन स्त्रियों की कमी के कारण हुआ था। इस प्रकार के परिवारों में अनेक पुरुषों के मध्य एक स्त्री रहती है। हमारे देश में टोंडा और खस जनजातियों में इस प्रकार के परिवार पाए जाते हैं। चकराता में निवास करने वाले खस जनजाति में सभी भाइयों की एक ही पत्नी होती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो दूसरा होगा। अगला प्रश्न है, मातृसत्तात्मक परिवार कहाँ पाए जाते हैं? जिसमें दोस्तों जिस परिवार की माता प्रधान होती है वो कहाँ पाए जाते हैं ऐसे परिवार? तो वहाँ परिवार भारत में असम की खासी और गारो जनजातियों में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, यदि आप चाहते हैं कि बालक सुंदर वस्तुओं की प्रशंसा और निर्माण करे तो उसके चारों ओर सुंदर वस्तुएं प्रस्तुत कीजिए, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका दोस्तों? आपके सामने चारों ऑप्शन है, सुकरात का है, प्लेटो का है, अरस्तु का है या फिर पेस्टलाजी का है। तो यहाँ कथन प्लेटो का है। अगला प्रश्न है, बालक नागरिकता का प्रथम पाठ माता के चुंबन और पिता के संरक्षण के बीच सीखता है, यह कथन किस दार्शनिक का है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है यहाँ कथन मेजिनी का है। अगला प्रश्न है, सामूहिक प्रतिनिधान या चेतना के आधार पर व्यक्ति और समाज के बारे में किस विद्वान ने सिद्धांत प्रतिपादित किया है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है किस विद्वान ने सिद्धांत प्रतिपादित किया है सामूहिक प्रतिनिधान या चेतना के आधार पर व्यक्ति और समाज के बारे में। तो इसका सही आंसर है ये सिद्धांत दुर्खिम ने प्रतिपादित किया है। अगला प्रश्न है, कौन सा सिद्धांत व्यक्ति और समाज से संबंधित नहीं है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो सामाजिक अनुबंधन सिद्धांत, सामाजिक समझौता सिद्धांत और सामूहिक मन का सिद्धांत, ये तीनों ही व्यक्ति और समाज से संबंधित है। जो मार्क्सवादी सिद्धांत है ये व्यक्ति और समाज से संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न है, समाजीकरण के निम्नलिखित साधनों में से कौन सा साधन औपचारिक है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना कौन सा साधन औपचारिक है। तो इसका सही आंसर जो शिक्षा है दोस्तों वो साधन समाजीकरण में औपचारिक है। अगला प्रश्न है, सामाजिक अंतःक्रिया के लिए सदस्यों में से संपूर्ण क्या है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है सामाजिक अंतःक्रिया के लिए सदस्यों में से पारस्परिक जागरूकता महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, सामाजिक प्रतिनिधान की अवधारणा किसने दी है? बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों, किसने दी है ये? तो इसका सही आंसर है सामाजिक प्रतिनिधान की अवधारणा ई दुर्खिम ने दी है। अगला प्रश्न है, किसने समाज को एक सावयव माना है? किसने माना दोस्तों? सत्ताईसवां प्रश्न है ये, तो इसका आंसर कमेंट से भी दीजिए जल्दी जल्दी, किसने माना है? तो इसका सही आंसर है चार्ल्स कूले ने समाज को एक सावयव माना है। अगला प्रश्न है, समाज एक सावयव है, समाज के विषय में यह विचार किस विद्वान के हैं? तो यह विचार किस विद्वान के हैं? तो इसका सही आंसर है यह विचार हर्बर्ट स्पेंसर के हैं। अगला प्रश्न है, किसने कहा मनुष्य स्वभाव व आवश्यकता से एक सामाजिक प्राणी है? चार ऑप्शन दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है यहाँ अरस्तु ने कहा। अगला प्रश्न है, बच्चों के लिए खेल है, खेल क्या है बच्चों के लिए? एक अर्जित मनोरंजक कार्य है, एक जन्मजात प्रवृत्ति है, एक अनावश्यक प्रवृत्ति है या फिर समय को व्यर्थ गंवाने की प्रक्रिया है। तो इसका सही आंसर है बच्चों के लिए खेल एक जन्मजात प्रवृत्ति है। अगला प्रश्न है, खेल वह कोई भी क्रिया है जो आनंद प्राप्ति के लिए की जाती है और जिसके अंतिम परिणाम पर कोई विचार नहीं किया जाता। प्रस्तुत कथन है, यहाँ किसका कथन है? चार ऑप्शन है, टी पी नन का है, रसेल का है, हरलाक का है या फिर स्टर्न का है। तो इसका सही आंसर है यहाँ कथन हरलाक का है। अगला प्रश्न है, खेल एक आनंददायक शारीरिक या मानसिक प्रक्रिया है जो अपने आप में पूर्ण है और जिसका कोई अव्यक्त लक्ष्य नहीं होता। खेल के अर्थ का यहाँ स्पष्टीकरण प्रस्तुत किया गया है। किसने किया है? चार ऑप्शन है आपके सामने, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है यह स्पष्टीकरण प्रस्तुत रसेल द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है, खेल वह है जो कुछ हम करते हैं जबकि हम अपनी इच्छा अनुसार करने की स्वतंत्र होते हैं। प्रस्तुत कथन है, यहाँ कथन किसका है? ग्लुक का है, रसेल का है, थॉमसन का है या फिर हरलाक का है। तो इसका सही आंसर है यहाँ प्रस्तुत कथन ग्लुक का है। अगला प्रश्न है, खेल की विशेषता है। दोस्तों आपको खेल की विशेषता बताना, चार ऑप्शन है इसमें से। तो इसका सही आंसर है जो खेल की विशेषता है, यहाँ एक जन्मजात प्रवृत्ति है, यहाँ एक आनंददायक प्रवृत्ति है, यहाँ एक रचनात्मक प्रवृत्ति है। तीनों ही दोस्तों खेल की विशेषता है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी विशेषताएं हैं। अगला प्रश्न है, खेल के विषय में सत्य है। दोस्तों चार ऑप्शन है, उसमें से एक कथन ऐसा है जो खेल के विषय में सत्य है, वो कौन सा है? तो इसका सही आंसर है जो खेल के विषय में सत्य कथन है वो है खेल अपने आप में साध्य है, साधन नहीं। जो तीसरा ऑप्शन है वो सत्य है, बाकी जो तीनों ऑप्शन है वो गलत है। अगला प्रश्न है, खेल तथा कार्य में अंतर होता है, दोनों में अंतर बताना कौन सा होता है। तो इसका सही आंसर है खेल तथा कार्य में जो अंतर होता है वो स्वतंत्रता संबंधित, नियम संबंधित और लक्ष्य संबंधित अंतर होता है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, खेल तथा कार्य में अंतर है, फिर वही प्रश्न आ गया पर ऑप्शन अलग अलग है। तो इसका सही आंसर है जो इसमें अंतर होता है वो खेल का कोई लक्ष्य नहीं होता जबकि कार्य में लक्ष्य निर्धारित होता है। खेल आंतरिक प्रेरणा से होता है जबकि कार्य बाहरी प्रलोभन से, और खेल में परिणाम गौण होते हैं जबकि कार्य में परिणाम पर ही अधिक बल दिया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा उपरोक्त सभी अंतर है। अगला प्रश्न है, बाल विकास के दृष्टिकोण से खेल का महत्व है। बाल विकास के दृष्टिकोण से बताना खेल का क्या महत्व है। चार ऑप्शन है दोस्तों आपके सामने। तो इसका सही आंसर है जो बाल विकास के दृष्टिकोण से खेल का महत्व है वो शारीरिक एवं मानसिक विकास में सहायक है, संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास में सहायक है और नैतिक एवं चारित्रिक विकास में सहायक है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी रूपों में महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, बच्चों में खेल की आदत एवं प्रवृत्ति सहायक होती है, किसमें होती है दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका जो सही आंसर होगा बच्चों में खेल की आदत एवं प्रवृत्ति सहायक व्यक्तित्व निर्माण में, जीवन में समायोजन स्थापित करने में और आत्माभिव्यक्ति में होती है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी क्षेत्रों में। अगला प्रश्न है, बाल विकास क्रम में खेल के स्वरूप में सही प्रतिरूप होता है किसका होता है दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो बाल विकास क्रम में खेल के स्वरूप में सही प्रतिरूप होता है वो शैशवावस्था में शारीरिक, बाल्यावस्था में सामाजिक तथा किशोरावस्था में मानसिक प्रतिरूप होता है। अगला प्रश्न है, आयु तथा खेल में संबंधित तथ्य है दोस्तों। चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है कि आयु तथा खेल में संबंधित तथ्य कौन सा सही है। तो इसका सही आंसर है आयु तथा खेल से संबंधित तथ्य आयु बढ़ने के साथ साथ खेल विकास क्रम में नियमबद्धता आती है, आयु वृद्धि के साथ खेल क्रियाओं में कमी आती है और आयु बढ़ने के साथ साथ शारीरिक खेलों में कमी तथा मानसिक खेलों में वृद्धि होती जाती है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों उपरोक्त सभी तथ्य सत्य है आयु तथा खेल से संबंधित। अगला प्रश्न है, जिन खेलों में खेल के नियमों, समय की बाध्यता या किसी मर्यादा का कोई ध्यान नहीं रखा जाता उन्हें कहा जाता है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे स्वतंत्र एवं स्वाभाविक खेल कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कहानी सुनना, कॉमिक्स पढ़ना, संगीत सुनना, वीडियो गेम्स खेलना तथा टेलीविज़न देखना आदि को माना जाता है, इसे क्या माना जाता है दोस्तों? तो इसे मनोरंजक खेल माना जाता है। अगला प्रश्न है, बच्चों द्वारा लुका छुपी, भागना दौड़ना, एक दूसरे को पकड़ना तथा उछलना कूदना आदि खेल माने जाते हैं, ये किस प्रकार के खेल माने जाते हैं दोस्तों? तो इसका आंसर मैं कमेंट्स बॉक्स में जल्दी जल्दी दीजिए। तो इसका सही आंसर है ऐसे खेल को गतिशील खेल माना जाता है। अगला प्रश्न है, बौद्धिक खेल होते हैं दोस्तों, चार ऑप्शन है, उसमें से बताना बौद्धिक खेल कौन से होते हैं। तो इसका सही आंसर है जो बौद्धिक खेल होते हैं वो क्रिया प्रधान खेल, संवेग प्रधान खेल और चिंतन प्रधान खेल तीनों ही बौद्धिक खेल होते हैं। अगला प्रश्न है, बालकों से खेल विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं दोस्तों? प्रभावित करने वाले कारक बालकों के खेल विकास को, चार ऑप्शन आपके सामने, तो इसका सही आंसर है बालकों के खेल विकास को प्रभावित करने वाले कारक शारीरिक स्वास्थ्य एवं आयु, बुद्धि एवं यौन भिन्नता और क्रियात्मक क्षमताएं तीनों ही बालकों के खेल विकास को प्रभावित करने वाले कारक है। तो इसका सही आंसर है ये सभी कारक। अगला प्रश्न है, खेल के साथियों की संख्या के आधार पर खेल के वर्ग कितने हैं? तो इसका सही आंसर है दोस्तों स्वतंत्र खेल, साहचर्य खेल और सामूहिक खेल, ये तीनों ही खेल के साथियों की संख्या के आधार पर खेल के वर्ग हैं। तो इसका सही आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, कोयल को किस श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है? तो बहुत ही सरल प्रश्न है, आपको सभी को पता होगा। तो इसका सही आंसर है कोयल को पक्षी श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है। अगला प्रश्न है, वन्य जीव प्रशिक्षण संस्थान भारत का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? ये भोपाल में है, नई दिल्ली में है, देहरादून में है या फिर कोयम्बटूर में है? तो इसका सही आंसर है वन्य जीव प्रशिक्षण संस्थान भारत का मुख्यालय देहरादून में है। अगला प्रश्न है,
विश्व वन्यजीव कोष प्रकृति का मुख्यालय कहाँ पर है? ये कहाँ पर है दोस्तों? तो ये नई दिल्ली में है, देहरादून में है, लखनऊ में है या फिर जयपुर में है। तो इसका सही आंसर है विश्व वन्यजीव कोष प्रकृति का मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला प्रश्न है, कैलाश सांखला जिनके नाम पर वन्यजीव संबंधी फेलोशिप दी जाती है का मूल निवास कहाँ का है? कहाँ के हैं दोस्तों? ये कुरुक्षेत्र के हैं, झांसी के हैं, जयपुर के हैं या फिर नई दिल्ली के हैं। तो इसका सही आंसर है यहाँ मूल निवास जयपुर राजस्थान के हैं। अगला प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारों और फर्श को लीपा जाता है, उन्हें कीड़ों को दूर रखने के लिए। अगला प्रश्न है, अंजलि की सहेली दांतों में क्षय से बचने के निम्नलिखित चार तरीके बताती है। बहुत ही अच्छा प्रश्न तो CTET 2012 में पूछा गया प्रश्न है। इस प्रश्न का मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ। यदि आपने पर्यावरण अध्ययन के जितने भी मैंने अध्याय डाले दोस्तों उनको आपने देखा हो तो इस प्रश्न को मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ, आपको पता होगा। और यदि आपने उन वीडियो को देखा है तो दोस्तों इस प्रश्न को आप गलत नहीं करेंगे। तो इसका जो सही आंसर है वो चार ऑप्शन में से बताना है कि अंजलि को उपयुक्त तरीकों में से किसका अनुपालन करना चाहिए, पहले ऑप्शन का, दूसरे का, तीसरे का या फिर चौथे का। तो इसका सही आंसर जो पहला ऑप्शन है दिन में दो बार ब्रश करें, जो पहला ऑप्शन है उसका अनुपालन करना चाहिए। दूसरा है इनेमल कम ना हो इसके लिए ब्रिजेस पहने, दूसरा जो ऑप्शन है इसका अनुपालन नहीं करना चाहिए। मिठाई, चॉकलेट्स और कार्बन डाइऑक्साइड युक्त पेय पदार्थ लें, जो दूसरा ऑप्शन है इसका अनुपालन करना चाहिए। और चौथा ऑप्शन है हर खाने के बाद कुल्ला करें, जो चौथा ऑप्शन है इसका भी अनुपालन करना चाहिए। तो इसके अनुसार जो दूसरा ऑप्शन है दोस्तों वो बिल्कुल सही है। तो अगला प्रश्न है, जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों, चार ऑप्शन आपके सामने इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है तो जीवों के व्यवहार का अध्ययन इथोलॉजी में किया जाता है। अगला प्रश्न है, चमगादड़ स्तनधारी है क्योंकि वहाँ उड़ता है, रात्रिचर है, शाकाहारी है या फिर बच्चे देता है। दोस्तों इसका जिक्र भी मैं पहले की वीडियो में कर चुका हूँ। तो इसका सही आंसर है जो चमगादड़ स्तनधारी है क्योंकि वहाँ बच्चे देता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना कौन सा एक कथन ऐसा है जो सही है। तो इसका सही आंसर जो सही कथन है वो दहेज तथा बाल श्रम सामाजिक बुराइयां हैं, जो तीसरा ऑप्शन है वो सही है, बाकी जो तीन ऑप्शन है वो गलत है। अगला प्रश्न है,
मधुमक्खी पालन के विषय में सही कथन चुनिए। दोस्तों CTET 2014 में पूछा गया प्रश्न है, इसमें से आपको सही कथन चुनकर बताना है कौन सा सही है। इसके बारे में पहले भी जिक्र कर चुका हूँ। चार ऑप्शन है, कौन सा सही है? पहला ऑप्शन सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है, फिर चौथा ऑप्शन सही है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, इसमें जो पहला ऑप्शन है वो गलत है। जो मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय जनवरी से मार्च तक का नहीं होता। मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय जो होता है वो नवंबर से फरवरी तक का होता है। इसमें दूसरा ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन ये दोनों ही सही है। चौथा ऑप्शन है दोस्तों वो गलत है। तो जो प्रश्न के अनुसार दूसरा और तीसरा ऑप्शन इसका सही है। तो इसका सही आंसर होगा सी। अगला प्रश्न है, कुछ जानवर रात में जागते हैं, ये जानवर हर चीज़ को जिन रंगों में देखते हैं वे हैं। किस रंगों में देखते हैं दोस्तों? CTET 2014 में पूछा गया प्रश्न है, इसका भी मैं पहले जिक्र कर चुका हूँ। काला और सफ़ेद है, लाल और संतरी है, बैंगनी और नीला है, या फिर हरा और पीला है। तो इसका सही आंसर है कुछ जानवर रात में जागते हैं, ये जानवर हर चीज़ को काला और सफ़ेद रंग में देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सत्य कथन चुनिए। दोस्तों CTET 2014 में पूछा गया प्रश्न है, आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। पहला ऑप्शन सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है, फिर चौथा ऑप्शन सही है। पहला ऑप्शन है हाथी गंदेले पानी में खेलना पसंद करते हैं क्योंकि इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है, जो पहला ऑप्शन है दोस्तों सही है। दूसरा ऑप्शन है अधिकांश हाथी दिन में लगभग 10 घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं। दूसरा ऑप्शन है वो गलत है क्योंकि दोस्तों जो अधिकांश हाथी होते हैं वो दिन में लगभग 3 से 4 घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं। तीसरा ऑप्शन है 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन लगभग 200 किलोग्राम होता है, तो जो तीसरा ऑप्शन दोस्तों ये भी सही है। चौथा ऑप्शन है अधिकांश बड़े हाथी एक दिन में लगभग 100 किलोग्राम पत्ते या फिर झाड़ियाँ खा लेते हैं, जो चौथा ऑप्शन दोस्तों भी सही है। तो इसका सही आंसर होगा पहला। अगला प्रश्न है मधुबनी चित्रकला के बारे में सही कथन चुनिए। दोस्तों ये भी CTET 2014 में पूछा गया प्रश्न है, तो इसका सही आंसर बताना कौन सा है। पहला ऑप्शन सही है इसका, दूसरा सही है, तीसरा सही है, फिर चौथा ऑप्शन सही है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों जो मधुबनी चित्रकला के बारे में सत्य कथन है वो पहला कथन, दूसरा कथन और तीसरा कथन, तीनों ही कथन सत्य है। जो चौथा कथन है वो गलत है। मधुबनी राजस्थान का अति प्रसिद्ध जिला है, गलत है, क्योंकि जो मधुबनी है दोस्तों वो बिहार के दरभंगा और नेपाल की प्रमुख चित्रकला है। तो उसका जो सही आंसर होगा वो होगा दूसरा। अगला प्रश्न है, निम्न में से संयुक्त परिवार का एक गुण नहीं है। दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है कौन सा एक गुण नहीं है संयुक्त परिवार का। तो इसका सही आंसर है संयुक्त परिवार का जो एक गुण नहीं है वो आलस्य का अभाव है। अगला प्रश्न है समाज का निर्माता किसे माना जाता है? ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है। किसे माना जाता है दोस्तों समाज का निर्माता? गांव को, शहर को, देश को या फिर व्यक्ति को। तो इसका सही आंसर है समाज का निर्माता व्यक्ति को माना जाता है। अगला प्रश्न है प्रवर का अर्थ है, जो प्रवर दोस्तों उसका क्या अर्थ है? गोत्र है, दूसरा वर है, श्रेष्ठ ब्राह्मण है या फिर समान पूर्वज समान ऋषियों के नाम का उच्चारण करने वाले हैं। चार ऑप्शन आपके सामने इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर जो प्रवर का अर्थ होता है वो समान पूर्वज समान ऋषियों के नाम का उच्चारण करने वाले होते हैं। अगला प्रश्न है विवाह स्त्री और पुरुष के पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की एक संस्था है, यह कथन किस विद्वान का है? किस विद्वान का दोस्तों? चार ऑप्शन है, मैकाइवर का है, मर्टन का है, बोगार्ट्स का है या फिर वेस्टरमार्क का है। चार ऑप्शन है। तो इसका सही आंसर है यह कथन बोगार्ट्स का है। अगला प्रश्न है परिवार क्या है? परिवार क्या है दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। एक समूह है, एक समुदाय है, एक सामाजिक संस्था है या फिर एक भीड़ है। तो इसका सही आंसर है परिवार एक सामाजिक संस्था है। अगला प्रश्न है शारदा अधिनियम किससे संबंधित है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। चार ऑप्शन आपके सामने, इसमें से बताना है कि जो शारदा अधिनियम है किससे संबंधित है। तो इसका सही आंसर है जो शारदा अधिनियम है दोस्तों वो बाल विवाह से संबंधित है। अगला प्रश्न है, परिवार पर्याप्त निश्चित यौन संबंध द्वारा परिभाषित एक ऐसा समूह है जो बच्चों के जनन एवं पालन पोषण की व्यवस्था करता है। यहाँ परिभाषा किसने दी? किसने दी दोस्तों यहाँ परिभाषा? तो इसका सही आंसर है यहाँ परिभाषा मैकाइवर एवं पेंच ने दी। अगला प्रश्न है, प्रत्येक परिवार में बुढ़ापे का सहारा किसे माना जाता है? तो आपको सभी को पता होगा दोस्तों, बहुत सरल प्रश्न है कि प्रत्येक परिवार का बुढ़ापे का सहारा किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर है प्रत्येक परिवार में बुढ़ापे का सहारा बेटे को माना जाता है। अगला प्रश्न है, दी फैमिली नामक पुस्तक किस समाजशास्त्री ने लिखी? बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो दी फैमिली नामक पुस्तक है वो आगबर्न और निमकॉफ ने लिखी। अगला प्रश्न है, हमारे आस पड़ोस में पाए जाने वाले निम्न जानवरों में से किस जानवर का मनोरंजन के लिए भी उपयोग किया जाता है? दोस्तों चार ऑप्शन है, ये तो बहुत ही सरल प्रश्न है, आप सभी को पता होगा। कुत्ता है, खरगोश है, मुर्गा है या फिर बंदर है। तो इसका सही आंसर है दोस्तों जो बंदर एक ऐसा जानवर है जिसका मनोरंजन के लिए भी उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, परिवार का घर बार से संबंध है। कैसा संबंध है दोस्तों परिवार का घर बार से? अप्रत्यक्ष तौर पर है, प्रत्यक्ष तौर पर है, आंशिक तौर पर है या फिर काल्पनिक तौर पर है? तो इसका सही आंसर है परिवार का घर बार से संबंध जो होता है दोस्तों प्रत्यक्ष तौर पर होता है। अगला प्रश्न है, गोत्र प्रवर पिंड से बाहर विवाह का नियम कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है गोत्र प्रवर पिंड से बाहर विवाह का नियम बहिर्विवाह कहलाता है। अगला प्रश्न है, सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला की संज्ञा निम्न में से किसे दी जाती है? दोस्तों चार ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही सरल प्रश्न है। परिवार है, गांव है, विद्यालय या फिर शहर है। तो इसका सही आंसर है सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला की संज्ञा परिवार को दी जाती है। अगला प्रश्न है, गांव में दूध के लिए पालतू गाय स्तनधारी जंतु है क्योंकि दोस्तों आपको सभी को पता है क्यों है स्तनधारी गाय। तो इसका सही आंसर है गांव में दूध के लिए पालतू गाय स्तनधारी जंतु है क्योंकि ये बच्चा देती है। अगला प्रश्न है, परिवार की सामान्य विशेषता है क्या है दोस्तों? परिवार की सामान्य विशेषता विवाह संबंध, वंश नाम, सामान्य निवास या फिर ये सभी। तो इसका सही आंसर है परिवार की सामान्य विशेषता होती है वो विवाह संबंध, वंश नाम और सामान्य निवास होती है। तो इसका सही आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, परिवार के मुख्य शारीरिक कार्य है पालन पोषण है, भोजन है, शारीरिक सुरक्षा है या फिर ये सभी। तो इसका सही आंसर है जो परिवार के मुख्य शारीरिक कार्य है वो पालन पोषण, भोजन और शारीरिक सुरक्षा तीनों ही परिवार के मुख्य शारीरिक कार्य है। तो इसका सही आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, भारतीय परिवार का स्वरूप है कैसा है दोस्तों? बहुत ही सरल प्रश्न है ये। मातृसत्तात्मक है, पितृसत्तात्मक है, मातृस्थानीय है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है जो भारतीय परिवार का स्वरूप होता है वो पितृसत्तात्मक होता है। जिस परिवार में पिता प्रधान होता है उसे ही पितृसत्तात्मक कहते हैं। अगला प्रश्न है, किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला? बहुत ही अच्छा और बहुत ही सरल प्रश्न है। तो इसका सही आंसर है दोस्तों जो सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक प्राणी को किसान का मित्र कहा जाता है? चार ऑप्शन है दोस्तों, उसमें से बताना, ये भी बहुत सरल है, आपको सभी को पता होगा कौन सा प्राणी है जिसको किसान का मित्र कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है जो केचुआ होता है दोस्तों, उसको किसान का मित्र कहा जाता है। अगला प्रश्न है, शेख जिसको हम लाइकेन कहते हैं वो क्या है? परजीवी है, रसायन स्वपोषी है, अपघटक है या फिर सहजीवी है? तो जो शेख होता है दोस्तों वो सहजीवी होता है। अगला प्रश्न है, झूम खेती होती है, तो सभी को पता होता है दोस्तों जो झूम खेती वो कहाँ होती है। चार ऑप्शन है आपके सामने, इसमें से बताना है। जो झूम खेती होती है दोस्तों वो मेघालय में होती है, तो इसका सही आंसर है तीसरा। अगला प्रश्न है, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है कौन सा है? तापमान है, आर्द्रता है, पवन है या फिर वृष्टि है? तो इसका सही आंसर है भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व वृष्टि है। अगला प्रश्न है, किस राष्ट्रीय उद्यान को पूर्व में हेली राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है? कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, आप सभी को पता ही होगा उस राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। तो इसका सही आंसर है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को पूर्व में हेली राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है। अगला प्रश्न है, हमारे राज्य का पक्षी अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? चार ऑप्शन दोस्तों, उसमें से बताना है, सवाई माधोपुर है, अलवर है, भरतपुर है या फिर उदयपुर है। तो इसका सही आंसर है हमारे राज्य का पक्षी अभ्यारण्य भरतपुर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, बीटी कपास है दोस्तों, इसके बारे में पहले भी समझा चुका हूँ बीटी कपास क्या है। तो इसका सही आंसर जो बीटी कपास है वो एक ट्रांसजेनिक पौधा है। अगला प्रश्न है, कार्यिकी रूप से शुष्क मिट्टी की क्या विशेषता है? इसको कैसे पहचानेंगे? चार ऑप्शन है दोस्तों, उसमें से बताना। पहला ऑप्शन है उसमें अधिक जल होगा, पौधों को प्रकाश प्राप्त नहीं मिलता, मिट्टी में लवण सांद्रता अधिक होगी या फिर मिट्टी कठोर होती है। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा, मिट्टी में लवण सांद्रता अधिक होगी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है? बहुत ही अच्छा और बहुत ही सरल प्रश्न है। बांस है, केला है, गन्ना है या फिर सरसों है? तो इसका सही आंसर है जो द्विबीजपत्री पौधा है वो सरसों है। अगला प्रश्न है,
पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो CTET 2014 में पूछा गया प्रश्न है, किसके द्वारा होता है? जाइलम के द्वारा, फ्लोएम के द्वारा, कैम्बियम के द्वारा या फिर पेलिसेड के द्वारा। तो इसका सही आंसर है पौधों में जल का अधिग्रहण जाइलम के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, इस पौधों में पत्तियां हैं जिन्हें सब्जी की तरह प्रयोग में लाया जाता है, इसके बीजों से तेल प्राप्त किया जाता है। यहाँ पौधा है, यहाँ पौधा क्या है दोस्तों, कौन सा है? CTET 2015 में पूछा गया प्रश्न है। तो यहाँ पौधा सरसों का है। अगला प्रश्न है, मिजोरम में की जाने वाली झूम खेती के विषय में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। दोस्तों CTET 2015 में पूछा गया प्रश्न है। आपके सामने पांच ऑप्शन है, इसमें से बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा या फिर चौथा ऑप्शन सही है। तो इसका जो पहला ऑप्शन है, एक फसल को काटने के पश्चात भूमि को कुछ वर्ष तक खुला छोड़ देते हैं, जो पहला ऑप्शन है सही है। दूसरा ऑप्शन है, इस भूमि पर उगने वाले बांस और खरपतवार को काट कर जला दिया जाता है, दूसरा ऑप्शन भी सही है। तीसरा ऑप्शन है, बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई की जाती है। तीसरा ऑप्शन है वो गलत है। चौथा ऑप्शन है एक ही खेत में तीन चार भिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती है। चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है। और पांचवा ऑप्शन है आवश्यकता अनुसार रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग भी किया जाता है। जो पांचवा ऑप्शन है वो गलत है। जो प्रश्न के अनुसार दोस्तों पहले, दूसरा और चौथा ऑप्शन सही है, तो इसके अनुसार जो तीसरा ऑप्शन है वो सही है। अगला प्रश्न है, जल क्रमक में जलपादक प्लवक अवस्था के बाद आती कौन सी अवस्था आती है दोस्तों? इस अवस्था के बाद में चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है दोस्तों इस अवस्था के बाद निमग्नी अवस्था आती है। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित में से किस भौतिक प्रदेश में उष्णकटिबंधीय सदाबहार से लेकर अल्पाइन प्रकार की वनस्पति मिलती है? चार ऑप्शन दोस्तों, इसमें से बताना है। दक्षिण का पठार है, हिमालय पर्वतीय प्रदेश है, उत्तर का बड़ा मैदान है या फिर तटीय मैदान है। तो इसका सही आंसर है हिमालय पर्वतीय प्रदेश में उष्णकटिबंधीय सदाबहार से लेकर अल्पाइन प्रकार की वनस्पति मिलती है। अगला प्रश्न है, वन्य जीवों को मारने तथा वनों को काटने से होता है क्या होता है दोस्तों? बाढ़ आना, सूखा पड़ना, मृदा अपरदन या फिर ये सभी चार ऑप्शन है दोस्तों। ये तो आपको सभी को पता होगा कि वन्य जीवों को मारने तथा वनों को काटने से क्या होता है। तो इससे बाढ़ आना, सूखा पड़ना और मृदा अपरदन तीनों ही होता है। तो इसका सही आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, भारत में वन जीव अभ्यारण्य कितने दोस्तों? भारत में वन जीव अभ्यारण्य आपने पढ़े होंगे तो आपको पता ही होगा, 501 है, 715 है, 521 है या फिर 633 है। तो इसका सही आंसर है भारत में वन्य जीव अभ्यारण्य की संख्या 501 है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के तापमान में वृद्धि से वनस्पति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? क्या प्रभाव पड़ेगा दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने, तो इसका सही आंसर होगा पृथ्वी के तापमान में वृद्धि से वनस्पति पर पृथ्वी वनस्पतिहीन हो जाएगी, वनस्पति सूख जाएगी और वनाग्नि की घटनाएं बढ़ेगी। तो इसका सही आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, पर्णपाती वनों का विस्तार पाया जाता है 100 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्र में, 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में, 200 से 250 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में या फिर 300 सेंटीमीटर से अधिक वाले भागों में। चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो पर्णपाती वनों का विस्तार पाया जाता है वो 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में सदाबहार वन पाए जाते हैं। दोस्तों चार ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसमें से बताना जो भारत में सदाबहार वन है वो कहाँ पाए जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा भारत में जो सदाबहार वन है वो पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढालों पर पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, मरुस्थलीकरण से भूमि की उत्पादन क्षमता में होता है क्या होता है? सम होता है, वृद्धि होती है, ह्रास होता है या फिर अनियमितता होती है। तो इसका सही आंसर है मरुस्थलीकरण से भूमि की उत्पादन क्षमता में ह्रास होता है। अगला प्रश्न है, जलीय पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करते हैं सीधे वातावरण से, जल से, कैल्शियम कार्बोनेट से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है जलीय पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण जल से करते हैं। अगला प्रश्न है,
बीज अंकुरण की अवधारणा को इस तरह सबसे बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है। किस तरीके से दोस्तों सबसे बेहतर पढ़ाया जा सकता है? चार ऑप्शन इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनका चित्र बनाने की गतिविधियों को बच्चों को निष्पादित करने के लिए कहना। इस तरीके से बीज अंकुरण की अवधारणा को सबसे बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है। अगला प्रश्न है, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को, चार ऑप्शन है दोस्तों, ये CTET 2013 में पूछा गया प्रश्न है, थोड़ी देर पहले भी इसका जिक्र किया था। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों, जो रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ों को केवल काली और सफ़ेद ही देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाथियों के झुंड के बारे में सही कथनों को चुनिए। दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से आपको हाथी के झुंड के बारे में सही कथन चुनना है। उसके बाद आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही है, पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा ऑप्शन सही है, फिर चौथा ऑप्शन सही है। ये CTET 2013 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो हाथियों के झुंड में केवल हथनियों और 14 से 15 वर्ष के बच्चे ही रहते हैं, इसका पहला ऑप्शन। और तीसरा ऑप्शन है झुंड की सबसे बुजुर्ग हथनी ही पूरे झुंड की नेता होती है, ये दोनों ऑप्शन सही। बाकी बी और जो डी वाला ऑप्शन है ये गलत है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो तीसरा होगा, ए तथा सी। अगला प्रश्न है, पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीज में कुछ पतली पाउडर जैसी रचनाएं दिखाई देती है जिन्हें कहते हैं। CTET 2013 में पूछा गया प्रश्न है। इसको दोस्तों मैंने पौधे का जो चैप्टर है उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है, तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों, पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीज में कुछ पतली पाउडर जैसी रचनाएं दिखाई देती हैं जिन्हें हम पराग कहते हैं। अगला प्रश्न है, पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका उदाहरण है कि क्यों हिलाते हैं दोस्तों पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक? तो इसका सही आंसर है कि पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, इसलिए पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं। अगला प्रश्न है, एक किसान दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रक्रिया से यह किया जा सकता है वहाँ कहलाती है, वहाँ क्या कहलाती है? सफल की कटाई, हस्तचयन, थ्रेसिंग या फिर निष्पावन। चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है एक किसान दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रक्रिया से यह किया जा सकता है वहाँ थ्रेशिंग कहलाती है। अगला प्रश्न है, एक पुरुष जिसका रक्त ओ है, एक ए रक्त समूह वाली स्त्री से शादी करता है, उसके पहले बच्चे की रक्त समूह ओ होने की संभावना कितने प्रतिशत होती है? 25%, 75, 50 या फिर 100%। तो इसका सही आंसर है उसके पहले बच्चे की रक्त समूह ओ होने की संभावना 50% रहती है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कर्तव्यों या फिर उत्तरदायित्वों का अध्ययन कीजिए। दोस्तों आपके सामने पांच ऑप्शन है, इनको पढ़कर आपको बताना है कि माउंटेनियरिंग में ग्रुप लीडर की जिम्मेदारियों का उपयुक्त चयन करके बताना है कि इसका पहला ऑप्शन सही है, दूसरा सही है, तीसरा ऑप्शन सही है, फिर चौथा ऑप्शन आपका सही है। तो इसका सही आंसर है जो ए, डी और ई ऑप्शन है दोस्तों, वो माउंटेनियरिंग में ग्रुप लीडर की जिम्मेदारियों का उपयुक्त चयन करते हैं। तो इसका सही आंसर है पहला। अगला प्रश्न है, चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? कैसे बदलते हैं दोस्तों? चरने वाले पशु वनस्पति को बीज प्रकिरण द्वारा, पर परागण द्वारा, चुनकर चरना या फिर रोग फैलाकर। तो इसका सही आंसर है चुनकर चरना। अगला प्रश्न है, यदि हम पक्षियों का अवलोकन करते हैं तो हम यह पाते हैं कि अधिकांश पक्षी अपनी गर्दन अत्यधिक हिलाते हैं। इसका कारण यह है कि क्या कारण है दोस्तों? इसका चार ऑप्शन आपके सामने इसमें से बताना है। अभी थोड़ी देर पहले इसका जिक्र किया था, तो इसका सही आंसर है अधिकांश पक्षियों के नेत्र स्थिर होते हैं और घूम नहीं सकते, इसलिए अधिकांश पक्षी अपनी गर्दन अत्यधिक हिलाते हैं। अगला प्रश्न है, घास में किस प्रकार की जड़ पाई जाती है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो घास में फाइब्रस जड़ पाई जाती है, फाइब्रस रूट पाई जाती है। अगला प्रश्न है, खेलने से बालक में किस प्रकार का विकास होता है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर जो खेलने से बालक में जो विकास होता है वो शारीरिक विकास और मानसिक विकास दोनों ही होते हैं। तो इसका सही आंसर है सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित का अध्ययन कीजिए। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। इस घोंसले को बनाने में कई प्रकार की चीज़ें, यहाँ तक कि लकड़ी की शाखाएं और लोहे के तार भी होते हैं। एक चालाक पक्षी भी है जो अपना घोंसला नहीं बनाता और कोए के घोंसले में अंडे दे देता है। बेचारा कौवा अपने अंडों के साथ इन अंडों को भी सहता है या फिर देखभाल करता है। यह पक्षी कौन सा है? कौन सा दोस्तों? CTET 2015 में पूछा गया प्रश्न है, इसका मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ। बसंत गोरी है, कोयल है, सकरखोरा है या फिर कलचिड़ी है। तो इसका सही आंसर है वहाँ पक्षी कोयल है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बीज नहीं है? काली मिर्च है, साबूदाना है, सौंफ है या फिर गेहूं। दोस्तों CTET 2015 में पूछा गया प्रश्न है, तो इसका सही आंसर है जो साबूदाना है वो बीज नहीं है। अगला प्रश्न है, रेहाना अपने परिवार के साथ केरल जाती है, वहाँ उसे ऊंचे वृक्ष दिखाई पड़ते हैं जो उसके गृह नगर शिमला के ऊंचे वृक्षों से भिन्न हैं। उसने केरल में कौन से वृक्ष देखे होंगे? चार ऑप्शन है, कौन से वृक्ष देखे होंगे? सेब, लीची, चीड़ या फिर नारियल। ये तो बहुत ही सरल प्रश्न है, आपको सभी को पता होगा। तो इसका सही आंसर है उसने केरल में नारियल के वृक्ष देखे होंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बरगद के पेड़ की जड़ों की नहीं? दोस्तों चार ऑप्शन इसमें से बताना है कौन सी बरगद के पेड़ की विशेषता नहीं है। तो इसका सही आंसर है जड़ें भोजन का भंडारण करती है, यह विशेषता बरगद के पेड़ की जड़ों की नहीं है। अगला प्रश्न है, एक शिक्षिका ने कक्षा फोर्थ के शिक्षार्थियों को पढ़ाने के लिए पौधे अंतर्वस्तु का चयन किया। उसने सीखने के लिए निम्नलिखित अवसर प्रदान किए। पहला, समूहों में पत्तियों का संग्रह करना, पत्तियों के आकार, स्वरूप और अन्य विशेषताओं पर चर्चा करना
और अपना वनस्पति संग्रहालय बनाना। इस प्रकार की गतिविधियों हेतु शिक्षिका को किस बात के लिए सबसे अधिक प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए? किस बात के लिए दोस्तों सबसे अधिक प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए? बच्चों के द्वारा कार्य का विस्तार, बच्चों का निरंतर गतिविधि में लगे रहना, बच्चों की परस्पर क्रिया, अवलोकन और सहयोग, या फिर जितनी अधिक पत्तियों के बारे में संभव हो उतना उनके नाम याद करने में बच्चों की पहल। तो इसका जो सही आंसर होगा, जो सबसे अधिक प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए वो जितनी अधिक पत्तियों के बारे में संभव हो उतना उनके नाम याद करने में बच्चों की पहल। अगला प्रश्न है, बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि? दोस्तों इसके बारे में पहले भी जिक्र कर चुका हूँ, CTET 2016 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसका सही आंसर है बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि बगुला तथा भैंस में सहजीवी का संबंध है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से जड़ का कौन सा कार्य पौधे के लिए नहीं है? दोस्तों ये भी CTET 2016 में पूछा गया प्रश्न है, चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है भोजन भंडारण या संचित करना जड़ का कार्य पौधे के लिए नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कीट मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी या बस्ती में एक साथ नहीं रहता है? ततैया है, चींटी है, दीमक है या फिर मकड़ी है? दोस्तों CTET 2016 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसका सही आंसर है जो मकड़ी होती है वो मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी या बस्ती में एक साथ नहीं रहती। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु से पत्तों के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि में अंतर कर सकता है? तो इसका सही आंसर क्या है? बाघ है, गिद्ध है, रेशम का कीड़ा है या फिर कुत्ता है। वहाँ जानवर कौन सा है? तो वहाँ जानवर बाघ है। अगला प्रश्न है, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन होता है मूल शीर्ष में, पराग कणों में, तने में या फिर पराग कोश में। तो इसका सही आंसर है जो पौधों में अर्धसूत्री विभाजन होता है वो पराग कोश में होता है। अगला प्रश्न है, एक कोशी सूक्ष्म जीव है क्या है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है एक कोशी सूक्ष्म जीव पैरामीशियम है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। काली मिट्टी है, जलोढ़ मिट्टी है, लाल मिट्टी है या फिर बलुई मिट्टी है। तो इसका सही आंसर है जो जलोढ़ मिट्टी होती है दोस्तों उसका विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पादप उत्पादन साबुन का विस्थापन है? चार ऑप्शन है दोस्तों, उसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो रीठा पादप होता है दोस्तों उसका उत्पादन साबुन का विस्थापन है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कायांतरित सेल का उदाहरण है? कौन सा है दोस्तों? बलुआ पत्थर है, ग्रेनाइट है, संगमरमर है या फिर चूना पत्थर है। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो इसका सही आंसर है जो संगमरमर है दोस्तों वो कायांतरित सेल का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, मानव विकास के क्रम में दो पैरों पर चलने का सबसे बड़ा लाभ है क्या है दोस्तों? सबसे बड़ा लाभ चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है मानव विकास के क्रम में दो पैरों पर चलने का सबसे बड़ा लाभ हाथ स्वतंत्र रूप से मस्तिष्क की आज्ञा अनुसार कार्य कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, गिर वन्य जीव अभ्यारण्य निम्न में से किस वन्य जीव का संरक्षण करता है? किसका करता है दोस्तों? चार ऑप्शन है, हाथी का करता है, सांप का करता है, गेंडा का करता है या फिर शेर का करता है। तो इसका सही आंसर है यहाँ शेर का
संरक्षण करता है। अगला प्रश्न है, संकटग्रस्त जंतु दैत्याकार पांडा पाया जाता है। जो दैत्याकार पांडा है दोस्तों कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में, भारत में, चीन में या फिर ब्राजील में? तो इसका सही आंसर है संकटग्रस्त जंतु दैत्याकार पांडा चीन में पाया जाता है। अगला प्रश्न है,
निम्नलिखित में कौन सा वृक्ष जैविक कीटनाशक का उत्पादक है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। नीम है, देवदार है, चीड़ है या फिर ओक है। तो इसका सही आंसर है जो नीम है दोस्तों वो जैविक कीटनाशक का उत्पादक है। अगला प्रश्न है,
निम्न में से कौन सी प्राकृतिक वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है? दोस्तों कौन सी प्राकृतिक मरुस्थली है? महोगनी है, कैक्टस है, फर है या फिर चंदन है? तो इसका सही आंसर है कैक्टस वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है। अगला और लास्ट प्रश्न है, निम्न में से किस मृदा का निर्माण लावा द्वारा होता है? कौन सी मृदा है? लाल मिट्टी है, काली मिट्टी है, जलोढ़ मिट्टी है या फिर लेटराइट मिट्टी है? तो इसका सही आंसर है जो काली मिट्टी होती है दोस्तों उसका निर्माण लावा द्वारा होता है। तो दोस्तों आज के 135 प्रश्न आपको कैसे लगे प्लीज़ मेरे comments बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और जो 135 प्रश्न है दोस्तों उसमें आपको कितना नंबर आए ये भी आप मेरे comments बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।